तो इसको हारमोनियम पर निकालने के लिए हारमोनियम पे मास्टरी जरूरी है कि नहीं? कि हारमोनियम पे हाथ चले सबसे पहले तो, कि वो कण बारीकियां जो है वो निकाल पाओ, और सुर की हारमोनियम पर समझ हो आपको कि आ आ आ ये पिच कहां मैच करेगा हारमोनियम पर, किस कोने पर, किस सप्तक में मैच करेगा। जैसे आ यहां मैच नहीं किया, आ आ आ आ ये मैच किया।
हम आंसुओं की तरह मुस्कुराने वाले थे Bhala Ghamo Se.
सो, uh, आपका जो सवाल है कि गाना किस तरह से निकालें और वो गाना जो है ढूंढोगे कैसे आप, देखिए जिस प्रकार से नज़र और नज़रिए की बात है, है ना, नज़र जो है ईश्वर ने हमें दी है, आंखें दी हैं, आंखों का काम है, दृष्टि का काम है कि वो देख सकती हैं, लेकिन नज़रिया जो है वो हमें दुनिया देती है। बिल्कुल आप अग्री करेंगे इस चीज़ पर,
हाँ।
है ना। जिस तरह से इंसान हम पैदा, आदमी, आदमी हम पैदा होते हैं और इंसान हमें ज़माना बनाता है। इंसान और आदमी में फ़र्क होता है। आदमी की ज़ात हम पैदा होते हैं, है ना, ह्यूमन, ह्यूमन बीइंग हम पैदा हुए हैं, लेकिन इंसान हमें ये ज़माना बनाता है कि किस तरह से इंसानियत रखी जाती है, <clears throat> किसके साथ कैसा व्यवहार रखना है, किससे कैसी बात करनी है, ये हमें ज़माना, हमारे अनुभव, ये सब सिखाते हैं, ठीक है। उस ही तरह से टेक्निकलिटीज़ हमें गाना निकालना नहीं सिखाती। सेंस जिसे कहते हैं ना, म्यूज़िक सेंस, जिसे स्वर ज्ञान या लय ज्ञान कहते हैं। मैं ये कभी किसी को दावे के साथ मैंने नहीं कहा कि अगर आप लय ताल सीख लोगे, जैसी टेक्निक्स मैं बता रहा हूँ सारी तालें अगर आप सीख लो और जितनी लयकारियाँ मैंने बताई वो सारी कर लो तो आप लय में पक्के हो जाओगे, कभी नहीं कहा। सारे अलंकार कर लो, सारे थाट, सारे पिच बजा लो तो आप संगीत में सारा स्वर पहचानने लग जाओगे, ऐसा होगा ये मैंने कभी नहीं कहा। सारी रागें सीख लो, जितनी ज़्यादा रागें सीख लो और उसके बाद वो राग आपको पहचान में भी आने लग जाए, ये भी मुमकिन नहीं है। उसी तरह से जिस तरह से नज़र तो हमारे पास है, है ना, आप अपने किसी बच्चे को या अपने किसी बिलवेड को बता सकते हो कि बेटा ये अच्छा है, ये बुरा है, पर उस अच्छे बुरे की फ़र्क उसे खुद महसूस होने लग जाए जिस दिन, उस दिन का जो इख्तियार है, जो कंट्रोल है, वो आपके हाथ में नहीं है। उसी तरह से संगीत में गाना निकालने का जो सेंस होता है कि सुर का सेंस कि दा दा, इन दो सुरों में फर्क था कि दूसरा वाला ऊंचा था, पहला वाला नीचा था। दा ता ता, ये तीन सुर थे, इसमें ये, फिर ये, फिर ये, ये चढ़ाव था। दा रा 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 ये चार सुर थे, इसमें एक यहां लगा, एक ऊपर लगा, एक उसके ऊपर लगा, फिर एक जो चौथा सुर था वो तीन, वो दो और तीन के बीच में लगा, ठीक है, दो और चार के बीच में लगा, ठीक है। ये जो सेंस है कि सुर पकड़ में आना, ये कोई नहीं सिखा सकता। ये अनुभव और इन टेक्निक्स के जरिए अगर आ गया तो आ गया, वो वाली बात है। वरना मैंने पहले ही बोला कि गाना निकालने के लिए सिर्फ सेंस की आवश्यकता होती है, स्वर के सेंस की। अब वो सेंस किसी में खुद ब खुद होता है। कई लोग ये कहते हैं ना कि यार सीखने की क्या जरूरत है, आप इतना कुछ सिखाते हो, नेहा कक्कड़ को ले लो, कहीं म्यूजिक नहीं सीखी, वो तो खुद कहती हैं क्लासिकली ट्रेंड नहीं हूं, तो वो कैसे गा लेती हैं। किशोर कुमार साहब को ले लो, वो तो कहीं म्यूजिक नहीं सीखे, उनको कैसे आता है। ये खानदानी लोग हैं, इनके खानदान में म्यूजिक रहा है। मैंने अपने गुरुदेव से, दादा गुरुजी से, पंडित नरेंद्र कुमार ब्यावत जी से एक सवाल किया, जिनसे मेरे पिताजी ने भी संगीत की शिक्षा ली है। मैंने कहा गुरुजी एक अच्छा कलाकार बनने के लिए क्या करना पड़ता है? जैसा कि आपने मुझसे सवाल किया, मैंने भी अपनी मर्जी का, अपने पसंद का सवाल उनसे कर लिया कि एक अच्छा कलाकार बनने के लिए गुरुदेव करना क्या पड़ेगा। उनका जवाब आप सुनेंगे तो आप ताज्जुब करेंगे। वो कहते एक अच्छा कलाकार बनने के लिए आपको एक अच्छे कलाकार के घर में पैदा होना पड़ेगा। <laughs> मैंने कहा वो हमारे हाथ में कैसे है ये बताओ, हैं? जन्म कहाँ लेना है, किसके घर में लेना है, ये हमारे इख्तियार में कहाँ है, नियंत्रण में थोड़ी है कि इसके घर पैदा होना है, है कि नहीं? तो बोले नहीं, पर करना तो यही पड़ेगा। तो मैंने कहा ऐसा क्यों, लेकिन उसी के घर में पैदा हुआ व्यक्ति ही क्यों एक कलाकार बन सकता है? क्यों मैं कहीं और पैदा हूं और मैं कलाकार नहीं बन सकता? ऐसा क्यों नहीं? ऐसा क्यों है कि मैं वहां पैदा हुआ तो मैं नहीं बनूंगा, लेकिन एक कलाकार के घर में पैदा हुआ तो बन जाऊंगा? तो बोले क्यों? क्योंकि उसे बचपन से वो माहौल मिलता है, और जो चीज़ माहौल सिखाती है वो टेक्निकलिटीज़ से सीखी जा सकती हैं, कोशिश है। ये सारी चीज़ें टेक्निकलिटीज़ ही तो हैं जो आप सीख रहे हैं कि लय, ताल, राग, अलंकार, थाट, पिच, है ना, ये सारी चीज़ें क्या हैं? टेक्निकल चीज़ें हैं। वो सब आप सीख रहे हैं, इनसे कोशिश कर रहे हैं कि हमें सुर की या लय की समझ हो जाए, संगीत की समझ, सेंस हमारे अंदर जो है, सातवां सेंस हमारा, पांच नॉर्मल सेंस होते हैं जो नाक, आंख, मुंह, कान जो हैं, उसके बाद छठा हमारा कॉमन सेंस होता है और सातवां हमारा सुर का ज्ञान होता है, संगीत की समझ। मैं तो सातवां सेंस कहता हूँ उसको, है ना, भले विज्ञान माने नहीं माने, मैं तो सातवां सेंस उसे, उसे ही कहूँगा कि जिसे संगीत की समझ है, जिसे कला की समझ है, है ना। तो वो जो सेंस है वो माहौल से उनमें डेवलप होता है। नेहा कक्कड़ ने या किशोर कुमार के ख़ानदान में संगीत था, उन्हें सीखना नहीं पड़ा, खुद ब खुद सुर लय ताल की समझ हो गई। लेकिन उसकी टेक्निकलिटीज़ भी उन्हें पता हो ये ज़रूरी नहीं। अगर एक अंग्रेज़ के घर में जन्म लिया है तो अंग्रेज़ी तो बोलोगे ही ना, जायज़ सी बात है। हम हमारे घर में जब से पैदा होते हैं, माँ की भाषा देखकर, पिता की भाषा देखकर, भाई बहन की भाषा देखकर हम वो भाषा सीख जाते हैं। फिर स्कूल जाने की क्या ज़रूरत है? क्योंकि स्कूल जब हम जाते हैं तो वो भाषा हमारी सुधरती है कि ये जो शब्द हैं इस तरह से बोले जाते हैं, इस शब्द का मतलब ये होता है।
है कि नहीं? उसी तरह से संगीत में ये सारी चीजें सेंस जो हैं डेवलप हमारे अंदर अनुभव जो है वो खुद ब खुद कर देता है। ये तो हो गया एक, एक जवाब। अब दूसरा जवाब, मैंने ये सारे जवाब आपको वैसे तो दे रखे हैं, पर फिर भी चलिए आपने फिर से पूछा है और भी बच्चे बैठे हैं उनको भी मिल जाएगा। एक ये जवाब है गाना निकालने का जो अनुभव वाला जवाब है। दूसरा जवाब, टेक्निकली आप कैसे सीखेंगे, कोशिश कैसे करेंगे, ठीक है, स्वर ज्ञान होने के बाद, बाद की स्टेज है ये कि जब आपको थोड़ा समझ आने लग गया कि ये सुर ऊंचा है ये नीचा है। हारमोनियम पर आपको गाना निकालना है तो आपको दो चीज़ों में मास्टरी ज़रूरी है। हारमोनियम बजाने में हारमोनियम पर पकड़ होनी चाहिए सबसे पहले तो, हाथ चलना ज़रूरी है, है कि नहीं? अगर आपके कानों ने पकड़ा है कि ये लाइन आ, ऐसे है, तो इसको हारमोनियम पर निकालने के लिए हारमोनियम पे मास्टरी ज़रूरी है कि नहीं? कि हारमोनियम पे हाथ चले सबसे पहले तो, कि वो कण बारीकियां जो है वो निकाल पाओ, और सुर की हारमोनियम पर समझ हो आपको कि आ आ आ ये पिच कहां मैच करेगा हारमोनियम पर, किस कोने पर, किस सप्तक में मैच करेगा। जैसे आ यहां मैच नहीं किया, आ आ आ आ ये मैच किया, समझ रहे हैं? फ्रेज बाय फ्रेज मैंने कोशिश करी मैच कराने की। रंग की पहचान बच्चे को नहीं होती है शुरुआत में, होती है क्या रंग की पहचान? हम बताते हैं ना कि बेटा ये देख, ये लाल रंग होता है, इसे लाल रंग कहते हैं, क्योंकि वो चीज़ दिखती है इसीलिए वो पहचान सकता है, है ना। हम साउंड की पहचान, पिच की पहचान बच्चे को कराते हैं कि बेटा ये वाला साउंड ऊंचा है, ये वाला साउंड धीमा है, ये वाला साउंड मिड है। ये पहचान हम बच्चे को देते हैं ना कि बेटा इसको शोर कहते हैं, इतना ऊंचा होगा तो वो शोर होगा, इतना नीचा होगा तो वो गंभीर होगा, और यहां होगा तो वो नॉर्मल पिच है, है ना। तो ये क्या है, पिच की नॉलेज हम बच्चे को देते हैं, कान से पहचानता है वो, रंग की पहचान देख के करता है, सेंस डेवलप कर रहे हैं हम उसके अंदर। उसी की तरह हमारे संगीत में जिसे कहते हैं ईयर ट्रेनिंग, कान तैयार कैसे होते हैं। जब हम थाट पिच ये जानते हैं तो हमें मालूम चलता है कि सा ये नीचे है, प ये थोड़ा ऊपर है, सा ये थोड़ा और ऊपर है, गा ये थोड़ा और ऊपर है, मा ये थोड़ा और ऊपर है, नी ये इतना नीचे है, धा ये नीचे है, प ये नीचे है, है ना। ये पिच हम बच्चे को समझाते हैं सुन सुन के, कान तैयार करते हैं उसके कि देख बेटा ये है। और लय कैसे समझाते हैं कि एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, देख बेटा ये वाली फास्ट लय है, एक दो तीन, ये कम वाली लय है, है ना। लेकिन ये उसे समझ में आ जाए इसकी गारंटी है क्या कोई, कि उसके जहन में उतर जाए, उसके दिमाग में उतर जाए ये बात कि हाँ ये वाली लय ये होती है, ये वाली लय ये होती है। मैं बता सकता हूँ ये टेक्निकली, टेक्निकली मैं आपको बता सकता हूँ, लेकिन ये दिमाग में बैठ जाए उसकी कोई गारंटी नहीं है। उसी तरह से जब ये सारी चीज़ें आ जाती हैं ना, फिर आप क्या करते हो, फ्रेज बाय फ्रेज गाना निकालने की कोशिश करते हो। फ्रेज बाय फ्रेज यानी टुकड़ों टुकड़ों में। जैसे मैंने बोला बहारों फूल बरसाओ मेरा महबूब आया है, मेरा महबूब आया है। तो अब ये गाना निकालने के लिए आपको ये पूरी लाइन नहीं निकालनी है, थोड़ा सा टुकड़ा बहारों इतना सा लो, बहारों। अब ढूंढो ब ब, ये मैच किया, तीन चार बार में मैच किया है ना। मेरे लिए तो एक बार में मैच कर जाता, पर मैंने आपको एग्जांपल करके बताया कि देखो ऐसे चार पांच बार में मैच करता है कि बहारों ब। मैंने जब गाना निकालना सीखा था तो मैंने ऐसे ही किया था, टेप रिकॉर्डर ले लेके, क्योंकि वैसे मैं बहुत ज़्यादा ओल्ड साउंड कर रहा हूँ कि मेरे ज़माने में टेप रिकॉर्डर होता था, पर क्योंकि उस समय अवेलेबल ही होता तो मैं उसकी बात कर रहा हूँ कि टेप रिकॉर्डर था, तो मैंने टेप कैसेट में गाने ऐसे सुने कि रिवाइंड कर करके। आज तो आपके पास टेक्निक टेक्नोलॉजी है, आप लैपटॉप में सुन सकते हैं, उस गाने को पॉज करिए, कट करिए, ट्रिम करिए, स्लो करिए, फास्ट करिए, कुछ भी करिए, ठीक है। क्या करेंगे, आपका जो भी फेवरेट गाना है। अच्छा, आप कौन सा गाना निकालना चाहते हैं मुझे वो बताइए एक बार, ताकि मैं आपको उसी का एग्जाम्पल लेके समझाऊं।
आ, तो मेरे रश्के कमर।
हम्म, अब देखिए, ये जब आप निकालना शुरू करते हैं, अब मैंने बताया ना कि थाट पिच कहाँ काम आते हैं। जब इस गीत को आप सुनेंगे, इस कव्वाली को आप सुनेंगे, तो आपको खुद ब खुद मालूम चल जाएगा ये अपना आसावरी थाट जा रहा है। वरना इस गाने को ऐसे निकालने गए तो अथाह सागर है, थाटों का, सुरों का अथाह सागर है भाई। किसी भी सुर में हो सकता है, किसी भी राग में हो सकता है, किसी भी ताल में हो सकता है। लेकिन जब आपको तालें पता हैं तो अपने आप ये शॉर्ट लिस्ट हो जाता है ना, जैसे कि हाँ ये तो इसमें मिलेगा, है कि नहीं भाई। वो व्यक्ति है, मैंने बोला यार वहां एक व्यक्ति खड़ा है उसको बुला के लाओ। आप गए, आपने देखा यार यहाँ तो चार पांच आदमी खड़े हैं, किनमें से किसको बुलाना है। फिर वापस आओगे यार सर किसको बुलाना है, फिर मैं बोलूंगा वहाँ एक आदमी खड़ा है उसको बुलाओ। आप जाओगे हाँ यहाँ चार व्यक्ति खड़े हैं, इनमें से दो आदमी है, सर उन दो आदमियों में से किसको बुलाना है, है ना। अब भाई दो हैं, अब उनमें से किसको बुलाना है। फिर मैं बताऊंगा जिसकी हाइट छोटी है उसको बुलाओ, तो आप जाओगे हाँ ये छोटी हाइट वाला आ जा भाई। तो ये क्या हुआ, शॉर्ट लिस्ट हो गया ना, थोड़ा पहचानना आसान हो गया, वरना तो इतने सारे में से क्या पहचानोगे। तो भाई वही गाना है, उसमें ताल तो कोई सी भी लग सकती है, आपको क्या पता क्या लगती है। लेकिन अगर आपको तालों का नॉलेज है तो आपको सुन के मालूम चल गया हाँ ये तो आठ मात्रा में है, क्योंकि आठ मात्रा सीखी हुई है। तो पहली चीज वो शॉर्ट लिस्ट हो गई। फिर सुना, सुनते ही मालूम चला हाँ यार ये कुछ आसावरी थाट जैसा कुछ जा रहा है, ठीक है, तो शॉर्ट लिस्ट हो गया, सुन के ही मालूम चला कि आसावरी थाट में। उसके बाद आप निकालने की कोशिश करो उसे, वहां गाया मेरे रश के कमर, तो मेरे, पहले इससे जाओ, फ्रेज बाय फ्रेज जाओ, छोटा सा टुकड़ा लो, मेरे, मैच करने की कोशिश के, मेरे, मैच नहीं कर रहा है, मे, हर सुर निकालो, मैं एक ही सुर पे टिका के मे, ये मैच किया। तो ये कान कहाँ से तैयार करूंगा मैं? मैं आपको सुर सिखा सकता हूं, मैं आपको लय सिखा सकता हूं, सेंस कैसे डेवलप करूंगा, मैं आपको अच्छे बुरे का फर्क बता सकता हूं, महसूस कहां से कराऊंगा, है ना? करा सकते हो क्या आप किसी भी इंसान को? जिस इंसान को अच्छे बुरे में फर्क नजर नहीं आता उसे सिर्फ बता सकते हो कि चोरी करना गलत बात है, ये बुरा काम है, किसी को दान दे देना अच्छा काम है, पुण्य है, पर ये महसूस कैसे कराओगे? उसे फर्क दिखता ही नहीं तो दिखाओगे कैसे, वो बताओ, है ना? वही वाली बात है, मैं आपको सुर की समझ कैसे दूं? जब मैं कहता हूं कि अलंकार गाओ, सा अपना पिच पकड़ो, तो आप सा लगाओगे, ठीक है। फिर मैं आपको कहता हूं चलो शुद्ध रे लगाओ, तो आप शुद्ध रे लगाओगे। फिर मैं कहता हूं कोमल रे लगाओ, तो कोमल रे लगाओगे। ये क्या कर रहे हो? पिच मैच करने की कोशिश कर रहे हो। यही काम तो यहां करना है हमें। जब वो लाइन सुन रहे हो ना, मेरे, तो वहां दो पिच आए, मेरे दो सुर आए, वो यहां निकालने की कोशिश करी, मेरे। वही मैंने ये एग्जाम्पल पहले भी आपको दिया है कि अभी मैं जिस पिच पे बात कर रहा हूं, मैं आपसे चिल्ला के बात नहीं कर रहा, मैं इस पिच पे बात कर रहा हूं। तो अगर आप मुझसे इस पे इसी पिच पे बात करेंगे तो ये आपके कान है ना, है ना। अगर मैं इस पिच पे बात करने लग जाऊं तो आप भी इसी पिच पे बात करोगे, और अगर मैं इस पिच पे आपसे बात करने लग जाऊं तो आप भी इसी पिच पे मुझसे बात करोगे। तो ये आप क्या कर रहे हो? पिच मैच कर रहे हो, सिंपल है ना। हम किसी से बात करते हैं, वॉइस पिच मैच, मैच करते हैं, वही काम तो गाने में हो रहा है कि वो सुर का पिच ले रहे हो, उसी सुर के पिच को तो मैच करने की कोशिश कर रहे हो, है कि नहीं? तो अब ये धीरे धीरे डेवलप होगी ना, वो सेंस कहां से डेवलप करूं मैं? वो धीरे धीरे डेवलप हो सकती है सर, और कोई इलाज नहीं है इसका। मैंने, मैं टेक्निकल थ्रू से आपको समझा सकता हूं, पर कि, किसी में वो सेंस खुद ब खुद होता है, किसी में वो सेंस पैदा करना पड़ता है, तो पैदा तो अपने आप होता है ना, वो चीज़ है। सुर की समझ अगर कहूँ मैं तो वो कहाँ से लाऊं मैं, कैसे दूं? काश मेरे पास कोई मंत्र होता।